हेलो गाइस, मेरा नाम है आदर्श। तो आज हम इस वीडियो में दो बड़ी कंपनी के बीच फाइट चल रही है, इस बारे में बात करने वाले हैं। यस, जो सब दो बड़ी कंपनी है, एक है facebook और सेकंड है apple. ये दोनों में privacy के ऊपर बहुत बड़े वॉर चल रहा है। इसके रीजन से facebook ने अपने प्लेटफॉर्म यानी facebook पर से apple का जो ऑफिशियल वेरीफाइड पेज था, या उनका खुद का एक वेरीफाइड पेज था, उसे अनवेरीफाइड कर दिया है। तो ये इतना बड़ा रीज़न क्या बन के आया है और उन्होंने ऐसा क्यों किया, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलो फिर आरंभ करते हैं। तो बात की जाए इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई ये वॉर की, तो ये वॉर की स्टार्टिंग हुई जब iOS 14.3 का अपडेट रोल आउट किया गया। या जैसे कि आपको पता ही है कि आज के समय में जो apple है वो अपनी privacy और प्रीमियम ये दोनों की वजह से बहुत ज़्यादा जाना माना जाता है और इसके लिए बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ होते हैं वो आईफोन परचेस करना ही चाहते हैं। तो जब उन्होंने iOS 14.3 का अपडेट रोल आउट किया तो उसमें एक नया अपडेट रोल आउट किया, इसमें था app tracking transparency. यस, इसे आसान शब्दों में बात की जाए तो आपका कोई डेटा ले रहा है कि नहीं ले रहा है आपको पूरा पता चलता रहेगा। तो ये अपडेट के थ्रू क्या होगा कि अगर कोई भी iOS user जिसके फ़ोन में iOS 14.3 का अपडेट हो चुका था, उन्होंने अपने फ़ोन में कर लिया था, तो अगर वो ऐप को ओपन करते थे तो वहाँ पे साफ-साफ लिखा आता था कि क्या आप चाहते हो आपको कोई ट्रैक करे। अगर आपको हाँ करना तो आप यस कर दीजिए, नहीं करना तो आप नो कर दीजिए। ठीक है, ये सारे ऐप्स में शो हो रहा था, facebook हुआ, google हुआ, या फिर कोई भी ऐप जो आपको ट्रैक कर रही है, सारी जगह शो हो रहा था। तो बात की जाए facebook इतना भड़क क्यों गया, इतना वॉर क्यों कर रहा है, तो इसके लिए हमारे जाना पड़ेगा पीछे कि facebook Earn कैसे करता है, क्योंकि इतनी बड़ी कंपनी है, ठीक है, आपको फ्री सेवा देती है, फ्री सेवा ही देती है, ऐसी बात सही है। तो ये पर ये पैसे कैसे अर्न करती है, तो क्या करती है, जो आपका डेटा होता है वो आपको पूरी तरह से ट्रैक किया जाता है। बस आपकी एक पूरी प्रोफाइल तैयार की जाती है, आप दिन भर में आपको क्या पसंद है, क्या नहीं पसंद है, कहाँ घूमना चाहते हो, आपको क्या खाना पसंद है, आपको कहाँ रहना पसंद है, यानी आपकी पूरी एक दिनचर्या तैयार की जाती है और उसके हिसाब से आपको ads सर्व किया जाता है, आपको ads दिखाया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से ये पैसे अर्न करते हैं। और facebook क्या करती है, ये सारे डेटा को प्राइवेट कंपनियों को बेच देती है, जिससे वो आपके पास में ऐड दिखाए। इससे क्या होगा कि अगर कोई iOS user होगा तो उसे तुरंत पता चल जाएगा कि ये जो ऐप है ये मुझे ट्रैक कर रहा है, मैं इसे नो कर दूंगा। अगर वो नो कर देगा तो facebook आपको ट्रैक ही नहीं कर पाएगा। इससे क्या होगा, इनका बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। यस, क्योंकि ये फ्री में देती हैं, इसके अलावा और किसी तरह से कोई इनकम सोर्स इनका है नहीं, ये आपको ट्रैक करके ही कर। बात कीजिए तो google के साथ में भी ऐसा हो रहा है, लेकिन google को कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि आज के समय में google के ऊपर सबको ट्रस्ट है, सबको भरोसा है, क्योंकि आज के समय में आपको google की बहुत सारी सर्विसेज फ्री देखने को मिलती है और बहुत अच्छी चीज़, जैसे कि बात की जाए google, फिर यूट्यूब, जी Google Docs, Google Photos, Drive, नहीं google ड्यू। आज के समय में आपको google की बहुत सारी ऐप्स देखने को मिलती है और कभी भी आपका ऐसा नहीं हुआ है। बस एक बार facebook के साथ में ऐसा हुआ था कि facebook ने खुद माना था कि हम आपके डेटा को बेच देते हैं, लेकिन google क्या करता है, वो google डेटा बेचता नहीं है आपका, बल्कि वो अपने पास ही रखता है। और अपने पास में रखने के बाद में वो क्या करता है, google adsense के थ्रू एड सर्व किया जाता है तो आपके पास एड सर्व करता है। यानी वो कभी भी प्राइवेट कंपनी को google आपका डेटा बेचता नहीं है, वो अपने पास ही स्टोर करता है। लेकिन facebook क्या करती है, आपके डेटा को दूसरी जगह बेच देती है। तो इससे क्या होता था कि जब आप ऐप ओपन करते थे तो facebook अगर किसी को बंदा दिख जाता था facebook को तो नो कर दे रहा था, नो कर रहा था तो डेटा कलेक्ट ही नहीं कर पा रहे थे। इसकी वजह से उनको बहुत घाटा हो रहा था। और facebook ने इसके बारे में बताया भी कि हमें बहुत बड़ा घाटा हो रहा है। और जो tim coke यानी जो apple के सीईओ हैं, उन्होंने ट्विटर पर ट्वीट भी करके बताया है कि इस तरह से देखिए facebook आपको ट्रैक कर रहा है। तो इससे क्या है, दोनों के बीच में वॉर स्टार्ट हो चुका है और अभी भी वॉर चल ही रहा है। इसी कारणवश facebook ने अपने प्लेटफॉर्म से जो apple का ऑफिशियल अकाउंट था, ऑफिशियल पेज था, जो वेरीफाइड था, उसे अनवेरीफाइड कर दिया। मेरे ओपिनियन की बात की जाए कि मुझे कैसा लग रहा है, क्योंकि अपना ओपिनियन भी मैं शेयर कर सकता हूँ आपके साथ में, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि जो apple कर रहा है वो पूरी तरह से करेक्ट कर रहा है। क्योंकि आज जैसे मैंने आपको बताया ही कि apple दो चीज़ के लिए ही फेमस है। फर्स्ट है प्रीमियम क्वालिटी और सेकंड है privacy. यही दो रीजन से apple आदमी बाय ही करता है। android और apple में दोनों में स्विच करने का रीज़न दो ही बैठता है और कोई रीज़न है ही नहीं। बस दो रीज़न की वजह से आईफोन स्विच करते हैं। और privacy के रिलेटेड अगर उनका privacy फीचर ही नहीं रहेगा तो कोई आईफोन परचेस ही नहीं करेगा। और ट्रांसपेरेंसी रख रहे हैं, ऐसा तो है नहीं कि वो बंद कर रहे हैं, और ट्रांसपेरेंसी रख रहे हैं कि आपको पता चलना चाहिए कि आपका डेटा कौन कलेक्ट कर रहा है, आपके ऊपर कौन नज़र रखे हुआ है। तो ये बहुत सही कर रहे हैं apple वाले, मुझे तो बिल्कुल भी इससे कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि google वाले के पास में भी अगर आप google ऐप भी ओपन कर दो तो उसमें भी साफ साफ ऐसा शो हो रहा है, तो google को कोई डर ही नहीं है। लेकिन facebook को डर लगा है, क्यों? क्योंकि धीरे धीरे और facebook का ट्रस्ट हटता जा रहा है और facebook जो ऑडियंस है वो कम होती जा रही है। बस facebook अब धीरे धीरे बहुत कम लोग यूज करना स्टार्ट कर दे। मैं भी मैं तो पता ही नहीं मैंने कब facebook यूज़ किया होगा, मुझे खुद को ध्यान नहीं है। मतलब धीरे धीरे facebook जो है अब धीरे धीरे ट्रस्ट भी कम होता जा रहा है, धीरे धीरे यूजर्स भी कम इनके होते जा रहे हैं। इसके लिए उन्होंने whatsapp और instagram खरीदा है, ठीक है। इनका यही रीज़न निकला क्योंकि facebook के कोई ऑडियंस अब रह ही नहीं गई है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो इसी कारणवश दोनों में वॉर चल रहा है। तो मुझे मेरे हिसाब से तो apple बिल्कुल करेक्ट है। बस आपका क्या ओपिनियन आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हो। तो चलेगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को LIKE करें, इस वीडियो को SHARE करें। अगर आपको कोई सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना मत भूलिएगा। और अगर हमारे चैनल पहली बार आए हो तो हमारे चैनल को SUBSCRIBE करके उसके बाद जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिए और एक्साइटिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।